हेलो गाइस, चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी आपके पार्टनर अगर आपसे दूर है तो कैसे है वो। आपके पार्टनर अगर आपसे दूर है तो कैसे है। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है, नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, टावर की एनर्जी है, डेविल की एनर्जी है। Okay, one more card, page of swords. तो अगर ये आपसे दूर है, इनकी एनर्जी आप पर स्टक है, ये पूरी तरीके से आप पर स्टक है। The sun card यहाँ पर यही रिप्रेजेंट करी है कि आपके पार्टनर आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं और ये आपको लेकर, इस कनेक्शन को लेकर बहुत पॉजिटिव फील करते हैं, ये आपको स्पाई करते हैं। अगर ये आपसे डिस्टेंस में है, इनकी कंटिन्यूअसली नज़र आप पर होती है, आप क्या कर रहे हो, कहाँ पर जा रहे हो, ये चाहे एक्सप्रेस करे या ना करे, लेकिन ट्वेंटी फोर बाई सेवन ये आपके बारे में सोचते हैं, आपको लेकर इनके दिल में वो मतलब ये फील करते हैं आपकी एनर्जी को, ये आपके बारे में सोचते ही खुश हो जाते हैं और आपको बहुत ज़्यादा स्पाई करते हैं। तो यहाँ पर आपसे डिस्टेंस इसलिए है क्योंकि इनके लाइफ में टावर मोमेंट आई है, क्योंकि ये डेविल एनर्जी में थे। आपके पार्टनर में खुद कुछ नेगेटिविटी था, एडिक्शन था, या फिर ये ईगो से ऑपरेट करते थे। कुछ लोगों के लिए हो सकती है इनके लाइफ में कुछ कंट्रोलिंग लोग हैं, ओके, इनको कोई ना कोई कंट्रोल कर रहा था, डोमिनेट कर रहा था, इनके लाइफ में कोई कंट्रोलिंग सिचुएशन था, आ, कर्मा साइकिल था, वो आपके पार्टनर के कार्मिक हो सकते हैं। तो इसी वजह से इनके लाइफ में ये टावर मोमेंट है। टावर मोमेंट मतलब ये अपनी बैड लक फेस कर रहे थे। टावर मोमेंट हमारे लाइफ में बैड लक को दर्शाती है, मतलब सडनली ये कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, इनके काम बिगड़ते थे, प्रॉब्लम हो, हो जा रहे थे, ये आगे ही नहीं बढ़ पा रहे थे अपनी लाइफ में। इनको ऐसा फील हो रहा था कि ये एक जगह पर स्टक हो चुके हैं, इनके लाइफ में कुछ नहीं बन पा रहा है, कुछ भी करने जाते हैं पॉजिटिव लेकिन नेगेटिव रिजल्ट इनको मिल रहा था। ये सिचुएशन थी आपके पार्टनर की। तो इसी वजह से आपसे ये डिस्टेंस में थे, लेकिन आपसे दूर इन्होंने आपको कभी भी ये भूले नहीं है, ऑलवेज याद करते हैं। कुछ लोग ऑलरेडी Marriage में हो सकते हैं, आपके बच्चे भी हो सकते हैं अपने पार्टनर के साथ, उसके बाद ये सेपरेशन आई है आप लोगों के लाइफ में, लेकिन ये आपको हमेशा याद करते हैं, बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। आप इनकी विश फुलफिलमेंट हो, आपके साथ ये अबंडेंट फील करते हैं, आपके साथ ये बहुत खुश होते हैं। पास्ट की जो भी मेमोरीज है आप लोगों की बहुत ज़्यादा याद करते हैं। आपसे दूर होकर भी ये आप, आपकी एनर्जी से अलग नहीं हो पाए हैं। और अगर आप लोग Marriage में नहीं हो, आप लोग Relationship में थे या फिर Relationship में हो, यहाँ पर डिस्टेंस आई है, कोई सेपरेशन आई है, तो यहाँ पर तभी आपके पार्टनर आपके साथ फ्यूचर फैमिली को सोचते हैं, ये मिस करते हैं आपको बहुत ज़्यादा। इन्हें ऐसा लगता है कि अगर आपके साथ इनकी फैमिली हो जाए, आपके साथ फ्यूचर बन जाए, तो इनकी सारी विश फुलफिल हो जाएगी। ओके, तो अगर आपके पार्टनर आपसे दूर है, आपको वो बिल्कुल भी भूल नहीं पाए हैं, हमेशा आपको याद करते हैं, आप पर ये नज़र रखते हैं। ओके।